हरे कृष्णा। भगवद गीता की इस वीडियो में हम शुरू करेंगे 18वें अध्याय का 17वां श्लोक। यहाँ भगवान अर्जुन को कह रहे हैं कि जो मिथ्या अहंकार से प्रेरित नहीं है, यानी कि भक्त है, क्योंकि साधारण मनुष्य तो मिथ्या अहंकार में ही रहता है, वो खुद को बहुत काबिल समझता है, खुद के दिमाग को बहुत काबिल समझता है और मनोधर्म से जीवन जीता है। वो शास्त्रों की आज्ञा में, गुरु के उपदेश में, भगवान के वचनों में, भगवान के संदेश में उसका इंटरेस्ट नहीं होता। इसलिए मैं बोल रहा हूं कि जो मिथ्या अहंकार से प्रेरित नहीं है, यानी भक्त, जिसकी बुद्धि बंधी नहीं है। भगवान ने स्वयं कहा है कि ये बद्ध जीव हैं, बंधे हुए हैं, तीनों गुणों से बंधे हुए हैं, अपनी आदतों से बंधे हुए हैं। तो जो बद्ध जीव नहीं है, अगेन भक्त की ही तरफ रेफरेंस जा रहा है, वह इस संसार में मनुष्य को मारता हुआ भी नहीं मारता। अब यहाँ पर क्योंकि बात भगवान अर्जुन से कर रहे हैं, युद्ध के लिए प्रेरित कर रहे हैं, 18वां अध्याय आ चला है, अब अर्जुन को युद्ध करना है, इसलिए भगवान ने कहा अगर तुम भक्त हो, तुम्हारी बुद्धि बंधी हुई नहीं है, तुम मिथ्या अहंकार से प्रेरित नहीं हो, तुम युद्ध कर रहे हो क्योंकि तुम्हें ऐसा ऑर्डर मिला है, मैं परम भगवान हूं, भगवान बोल चुके और मैं तुमको बोल रहा हूं खड़े हो जाओ, युद्ध करो, तो तुम्हें युद्ध करना है। ये बिल्कुल वैसा है कि जैसे युद्ध में मान लेते हैं कि भारतवर्ष का किसी भी एक कंट्री से युद्ध हो रहा है और एक सैनिक हो, कितना ही बड़ा सैनिक हो, अगर उसके अधिकारी उसको युद्ध करने की आज्ञा दे रहे हैं और वो युद्ध कर रहा है, उस युद्ध में अगर वो मारता भी है किसी को तो उसका कोई प्रभाव थोड़ी होगा। रादर अगर उसने बहुत बहादुरी दिखाई, ज़्यादा लोगों को मारा, तो उसको अवार्ड, रिवॉर्ड, मेडल मिलेगा। ऐसे ही तो होने वाला है। तो यही भगवान कह रहे हैं, तुम भक्त हो, तुम्हारी बुद्धि बंधी हुई नहीं है, तुम मिथ्या अहंकार से प्रेरित नहीं हो, इसलिए तुम अपना कर्म करो। तुम मनुष्य को मारते हुए भी ऐसा नहीं माना जाएगा कि तुमने मारा है। <clears throat> आगे भगवान कह रहे हैं ना ही वह अपने कर्मों से बंधा होता है। नेचुरली कर्मों का बंधन नहीं आएगा ना। अभी मैंने क्या कहा, अगर कोई सैनिक युद्ध करते हुए लोगों को मार भी डाले तो भी उसको कोई बंधन नहीं होगा ना, कोई बंधन नहीं होगा, कोई उसको जेल नहीं होगी, रादर उसको जो है बहादुरी पुरस्कार दिए जाएंगे। तो यही चीज़ समझनी है कि अगर हम भगवान की आज्ञा से, गुरु की आज्ञा से, माता-पिता की आज्ञा से कर्म कर रहे हैं, अपने नियत कर्म कर रहे हैं, तो मारने तक से कोई बंधन नहीं है। बाकी साधारण एक्टिविटीज से तो बंधन ही कहाँ से होगा। मारने का एग्जाम्पल तो ये हो गया ना कि भाई सबसे बुरा कर्म एक तरह से होता है कि किसी व्यक्ति का वध ही कर डालें। जब उस तक से कोई बंधन नहीं है तो बाकी अगर आप रोजमर्रा अपनी ज़िंदगी जी रहे हैं नियत कर्म, तो कहाँ का बंधन, कोई पाप नहीं, कोई पुण्य नहीं, आप अपने जो कर्म है वो करते रहिए, है ना। चलिए एक और श्लोक लेंगे, 18वां श्लोक।
थोड़ा ध्यान से सुनने वाला श्लोक है। यहां पर आ रही है बात, भगवान कह रहे हैं कि ये तीन कर्म को प्रेरणा देने वाले कारण हैं। यानी कोई भी अगर कर्म होता है तो प्रेरणा कहां से आती है? सबसे पहले ज्ञान। ज्ञान हो गया नॉलेज, फिर है ज्ञेय, उस नॉलेज के पीछे ऑब्जेक्ट किया है, और फिर है ज्ञाता, वो नॉलेज हो किसको रही है। तो एक बड़ा सिंपल एग्जाम्पल इसको ले सकते हैं कि जैसे मान लेते हैं कोई इंजीनियरिंग पढ़ने गया है, तो ज्ञान तो हुआ इंजीनियरिंग का पढ़ना, बट ज्ञेय, ज्ञेय क्या हुआ, उसका पीछे ऑब्जेक्ट कहीं ना कहीं इंजीनियरिंग के पढ़ाई कोई भी शौकिया नहीं करता। आमतौर पर उसके पीछे एक एग्जाम्पल जो हम अभी ले रहे हैं उसका ऑब्जेक्ट क्या होगा, एम्प्लॉयमेंट, कि मैं अपना कोई व्यवसाय करूंगा, या आमतौर पर इंजीनियर्स अच्छी फर्म्स में जॉब करते हैं, नौकरी करते हैं। सो, ज्ञान, जैसे मैंने एग्जाम्पल लिया इंजीनियरिंग की पढ़ाई लेना, और ज्ञेय उसका, उसके पीछे ऑब्जेक्ट क्या है, उसके पीछे ऑब्जेक्ट है कि हम जो है उसमें जॉब करना चाहते हैं। ऐसे कोई भी पढ़ाई हो सकती है, या हो सकता है कि आप जैसे एक मैंने गूगल पे स्टडी किया तो मिला, एक ने कहा जैसे गोल्ड माइंस ढूंढ रहे हैं, तो वो नॉलेज हम गेन कर रहे हैं, क्यों? नेचुरली ऑब्जेक्ट वही है, फिर गोल्ड एक्सट्रैक्ट करेंगे। कोई भी फर्म इस तरह से ज़मीन में तेल ढूंढ रही है, उसका ज्ञान ढूंढ रही है, हम बहुत सारी चीज़ों की नॉलेज लेने की कोशिश करते हैं, उसके पीछे रीज़न कोई और होता है, है ना। एक जगह मैंने एग्जाम्पल पढ़ा कि कोई ओलंपिक में मेडल लेने के लिए बहुत मेहनत कर रहा है, तो नेचुरली वो भी तकनीक नॉलेज गेन करेगा, ऑब्जेक्ट होगा मेडल, गोल्ड मेडल लेना ओलंपिक में, और उसको जानने वाला एक व्यक्ति होगा। तो आम तौर पर जब भी कोई कर्म होगा उससे पहले उस कर्म को करने के पीछे कोई उद्देश्य होगा, ज्ञान होगा, ज्ञान का उद्देश्य होगा, और ऑब्वियसली ज्ञानी व्यक्ति होगा। फिर जब एक्चुअली में कर्म करेगा तो एक तो करता होगा और इंद्रियों के इस्तेमाल से ही वो कर्म कर पाएगा। नेचुरली अगर माना मेरा ऑब्जेक्ट है बहुत अच्छे गीत गाकर लोगों को इंस्पायर करना, बट मुझे उसके लिए गले की ज़रूरत है, है ना। या अगर मैं कोई बहुत अच्छा चित्र बनाना चाहता हूँ तो हाथों की ज़रूरत है, आंखों की ज़रूरत है, तभी तो मैं एक बहुत अच्छा चित्र बना पाऊंगा आमतौर पर। तो ये है। तो आगे तीन पॉइंट्स में यही बताया जा रहा है कि तीन कर्म के संगठक हैं, यानी ये तीन एस्पेक्ट्स हैं जो है फॉर एनी एक्शन, किसी भी कर्म के लिए ये तीनों ज़रूरी हैं। एक तो इंद्रियां, फिर वास्तव में एक्शन, कर्म सिर्फ सोच लेने से तो होगा नहीं, कई बार हम कोई भी कर्म दिमाग में भी पूरा कर लेते हैं, लेकिन एक्चुअल तो जब हम करेंगे तभी होगा। और कर्ता, करने वाला, डूअर। तो एक तरह से कर्म के भगवान ने ये बताया कि पहले प्रेरणा होती है फिर कर्म होता है। प्रभुपाद जी ने इसको इस तरह से भी एक्सप्लेन किया है कि भाई कोई भी चीज़ होगी तो हम पहले तो दिमाग में ही पूरी कर लेते हैं कई बार। जैसे मान लेते हैं आपको आज खाना ही बनाना है, है ना, तो आप सोचोगे मैं ऐसे ऐसे सब्जी लाऊंगा, काटूंगा, पकाऊंगा, ऐसे ऐसे ये ये बना के मैं खा लूंगा। तो कई बार पहले तो एक प्रेरणा होती है, फिर एक विजुअलाइजेशन है कि ऐसे करूंगा, फिर एक्चुअल एक्शन होता है।
सो ये छह एस्पेक्ट जो है हमने कर्म से रिलेटेड डिस्कस किए। सबसे पहले ज्ञान, किसी भी कर्म को करने के लिए कुछ नॉलेज चाहिए। आमतौर पर नॉलेज का कोई ऑब्जेक्ट होगा, फिर उसका एक ज्ञाता होगा, जानने वाला, फिर एक्चुअल कर्म करने वाला एक कर्ता होगा जो कि कर्म करेगा विद द हेल्प ऑफ इंद्रियां। तो ये छह एस्पेक्ट हो गए। आगे चल के भगवान इसको, इन छह एस्पेक्ट्स को तीन में कन्वर्ट करके फिर से सतो, रजो और तमो के हिसाब से इसको एक्सप्लेन करेंगे। बने रहिए भगवद गीता पर, आगे इनको पढ़ते जाएंगे। हरे कृष्णा।